जी गाइस, तो अब अपन यहाँ पर बात करने वाले हैं extraction of aluminium की। देखो बेटा, मैंने रिवीजन कराने का तरीका आप समझो, मैंने पहले आपको पूरी प्रोसेसेस पढ़ा दी, अब अपन उन सारी प्रोसेसेस का यहाँ पर प्रैक्टिकल यूज़ करके देख रहे हैं एल्यूमिनियम, कॉपर और आयरन में। यह है हमारा लास्ट है, हमको एल्यूमिनियम पढ़ना है। इसके बाद हम लोग रिफाइनिंग देखेंगे और रिफाइनिंग के बाद हमारा चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा। ठीक है, तो अब अपन एल्यूमिनियम की बात कर रहे हैं। एल्यूमिनियम में हमारा जो ओर है वो कौन है? Bauxite, we all know Al2O3.XH2O। फिर हम इसका करेंगे कंसंट्रेशन। याद करो, कंसंट्रेशन के लिए मैंने आपको लीचिंग प्रोसेस पढ़ाई थी। मैंने लीचिंग में आपको ये सिखाया था कि कभी कभी हमारे पास ऐसे ओर्स आ जाते हैं जिन पर gravity separation, magnetic separation, froth flotation method ये यूज़ नहीं की जा सकती, इसलिए वहाँ पर हम लोग करते हैं लीचिंग। लीचिंग प्रोसेस यहाँ पर बेयर्स प्रोसेस के नाम से मैं आपको पढ़ा रहा हूँ। इसके अंदर क्या करते हैं, करना वही है, हमारे बॉक्साइट को NaOH के साथ डिसॉल्व करेंगे ताकि NaAlO2 बन जाए। एल्यूमिनियम के बॉक्साइट में, मतलब बॉक्साइट में जो Al2O3.2H2O है, इसके अलावा बच्चों बहुत सारी इंप्योरिटीज हो सकती है, लाइक सिलिकॉन हो सकता है, फॉस्फोरस हो सकता है, मैग्नीज हो सकता है, आर्सेनिक हो सकता है, कार्बन हो सकता है, सल्फर हो सकता है, ऐसी बहुत सारी चीज़ें हो सकती हैं, लेकिन वो सब NaOH के साथ डिसॉल्व नहीं होगी, NaOH के साथ रिएक्ट नहीं करेगी, सिर्फ एल्यूमिनियम रिएक्ट करेगा। इसलिए एल्यूमिनियम NaAlO2 बनाकर अलग हो जाएगा और बाकी सारी इंप्योरिटीज पीछे ही रह जाएंगी। फिर हम क्या करेंगे, इस NaAlO2 को निकालकर वाटर के साथ ट्रीट करेंगे ताकि NaOH अलग हो जाए और AlOH3 हमें अलग से मिल जाए। AlOH3 हमें जैसे ही मिलेगा, हम इस AlOH3 को 1500 डिग्री सेल्सियस पर हीट करेंगे, जिसकी वजह से इसका जो भी वाटर है वो वेपोराइज होकर बाहर हो जाएगा और हमें मिल जाएगा Al2O3 which is your purified ore। मतलब एल्यूमिनियम के अंदर हम लोगों को एक चीज़ याद रखनी है कि ना तो हमें इसके अंदर कैल्सिनेशन करना है, ना रोस्टिंग करनी है, ना स्मेल्टिंग करनी है, ना स्लैग बनाना है, कुछ नहीं करना है। डायरेक्ट बेयर्स प्रोसेस, यानी कि बेयर्स प्रोसेस में डायरेक्टली आप लीचिंग करो। ये बेयर्स प्रोसेस और कुछ नहीं, लीचिंग की प्रोसेस है जो सीधे आपके बॉक्साइट को प्योरीफाई करके Al2O3 में कन्वर्ट कर देगी। बाकी सारी इंप्योरिटीज ये इम्प्योर ओर के साथ पीछे रह जाएगी। अब हम क्या करेंगे, अब हम इसको ले जाएंगे इलेक्ट्रोलाइटिक रिडक्शन में। मतलब यहाँ पर हम लोग रिडक्शन भी किस तरीके से कर रहे हैं, इलेक्ट्रोलाइटिकली रिडक्शन कर रहे हैं। क्या करना होता है, हमारे पास में ये इलेक्ट्रोलाइटिक रिडक्शन करने के लिए इस तरीके का एक इक्विपमेंट होता है, जिसमें आप देखो यहाँ पर ये जो आपको लाइनिंग दिख रही है, बाहर से तो ये स्टील का होगा या बाहर से ये किसी मेटल का बना होगा, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन अंदर अंदर एक्चुअली जो अंदर की तरफ ये जो आपको दिख रहा है, ये अंदर की साइड हम लोगों ने कॉपर से लाइनिंग कर दी है। हम लोगों ने कॉपर से सॉरी क्या बोल रहा हूं मैं, कार्बन से हम लोगों ने इसको लाइनिंग कर दी है और हमने इसको बना दिया है कैथोड। तो ये हमारे कार्बन की लाइनिंग क्या बन चुकी है, कैथोड। देखो मैंने यहाँ पर एक वायर भी अटैच किया हुआ है और नेगेटिव चार्ज मतलब ये क्या है, कैथोड है। उसके अलावा यहाँ पर ये जो है ये क्लिप कॉपर का बनता है, ये क्लिप जो होता है ये कॉपर का बनता है। और ये जो आपको नीचे से जो ग्रिड्स दिख रही है, जो हमको ग्रिल्स दिख रही है ब्लैक कलर से, ये प्योर कार्बन की होती है और ये हमारे एनोड की तरह बिहेव करती है। This will be your anode. तो यहाँ पर ये आप कंफ्यूजन मत करना क्रिएट बिल्कुल भी कि ये जो है, ये जो मैंने पाइप लगा रखा है ये कॉपर पर है, जी नहीं, ये इन ग्रिड से कनेक्टेड है, ये इन हमारे ग्रेफाइट के ग्रिड से कनेक्टेड है। अब हमको क्या करना है, अब हमको इस चेंबर के अंदर मॉल्टन Al2O3, molten Al2O3 भरना है और साथ में Na3AlF6 मिलाना है। Na3AlF6 को हम लोग बोलते हैं क्रायोलाइट। मतलब मैंने मॉल्टन Al2O3 यानी मैंने जो प्यूरिफाइड ओर मुझे यहाँ से मिला, मैंने उसके साथ में क्रायोलाइट मिलाया Na3AlF6। अब ये क्यों मिलाया यहाँ मैं एक्सप्लेन करता हूँ। तो हमें क्या करना है, हमारे प्योरीफाइड Al2O3 को मिक्स करना है क्रायोलाइट के साथ। क्यों? पहली बात, एल्यूमिनियम का जो मेल्टिंग पॉइंट होता है वो बहुत ज़्यादा हाई होता है। अब इतने हाई मेल्टिंग पॉइंट वाले एल्यूमिनियम को आप मेल्ट कैसे करोगे? 1000 डिग्री, 5000 डिग्री इतना टेम्परेचर दोगे? नहीं। तो हम लोग क्या करते हैं, हम क्रायोलाइट मिला देते हैं। क्रायोलाइट एल्यूमिनियम के मेल्टिंग पॉइंट को कम कर देता है। तो पहली बात, why we add cryolite, क्यों ऐड करते हैं? Because it lowers the melting point. और दूसरा, क्योंकि देखो आप यहाँ पर ये इलेक्ट्रोलाइटिक प्रोसेस होने वाली है, यहाँ पर करंट फ्लो करने वाला है, तो इस सॉल्यूशन के पास कंडक्टिविटी होनी चाहिए, लेकिन Al2O3 के पास कंडक्टिविटी नहीं होती, तो क्रायोलाइट इसकी कंडक्टिविटी को भी इंक्रीज करने का काम करता है। फिर हम इसका करेंगे इलेक्ट्रोलिसिस, और इलेक्ट्रोलिसिस करने पर जो हम लोगों ने यहाँ पर एनोड बनाया है, ये कार्बन का एनोड है, बेसिकली ग्रेफाइट का, ये हमारे एल्यूमिनियम के ओर के रिडक्शन में मदद करेगा। तो अगर आपसे कोई पूछे कि आपका एल्यूमिनियम का रिडक्शन कहाँ होता है, आपके बॉक्साइट का रिडक्शन कहाँ होता है, तो आप जवाब देंगे एनोड पर। ये Al2O3 जब एनोड के कार्बन से कंबाइन होगा तो ये तीन ऑक्सीजन इस तीन कार्बन के साथ मिलकर कार्बन मोनोऑक्साइड बन के बाहर हो जाएंगे, और ये चार के चार एल्यूमिनियम 4Al बन के आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। क्या ये बात प्यारे बच्चों को समझ में आ रही है? And this process is called as Hall Héroult process. Hall Héroult process से हम लोग रिडक्शन करते हैं। आप यहां पर देख भी सकते हैं, जब यहाँ पर से एल्यूमिनियम बनना चालू होगा तो एल्यूमिनियम एक्सट्रैक्ट होकर यहाँ पर नीचे इकट्ठा होना स्टार्ट हो जाएगा सॉल्यूशन में, और यहाँ से आप आउटलेट से उसको कलेक्ट कर सकते हैं। अब सबसे पहले क्या होगा, ये जो कैथोड है, सबसे पहले ये मॉल्टन एल्यूमिनियम कैथोड पर जाकर किस तरीके से बिहेव करेगा मैं आपको बताता हूं। देखो सबसे पहले एनोड क्या करेगा, एनोड पर क्योंकि लगा हुआ है कार्बन, वो ये Al2O3 के ऑक्सीजन को खुद से जोड़ के कार्बन मोनोऑक्साइड बना लेगा, दो इलेक्ट्रॉन रिलीज करेगा, या कार्बन दो ऑक्सीजन को एक्सेप्ट करके कार्बन डाइऑक्साइड बना लेगा और चार इलेक्ट्रॉन्स बनाएगा। मतलब बेसिकली एनोड पर ये जो आपको रिएक्शन दिख रही है, यहाँ पर से कार्बन मोनोऑक्साइड बाहर होता है और इलेक्ट्रॉन छोड़ता है उस रिएक्शन के हिसाब से। ये ऑक्सीजन जो कि एल्यूमिनियम से निकला है कार्बन के साथ कंबाइन होकर CO बना लेगा और ये जो दो इलेक्ट्रॉन इसके हैं ये रिलीज कर देगा। अब ये इलेक्ट्रॉन्स फ्लो होते हुए किसके पास जाएंगे, कैथोड के पास। कैथोड पर कौन आ रहा है, Al positive. Al positive क्यों हो गया, क्योंकि उसका ऑक्सीजन तो कार्बन छीन के ले गया, और जब ऑक्सीजन एल्यूमिनियम से अलग होता है तो ये मेटल है, ये नॉन मेटल है, तो ये इसके इलेक्ट्रॉन को खींच लेता है, इसलिए अभी ऑक्सीजन पे आपको नेगेटिव चार्ज दिख रहा है। जब ये कार्बन से कंबाइन होगा तो ये स्टेबल हो जाएगा, तो ये जो एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन्स हैं ये फेंक देगा, तो ये एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन्स ट्रेवल करते हुए कहाँ जाएंगे, इस कैथोड के पास। कैथोड पर कौन आ रहा है, Al positive. Aluminium cathode पर क्यों जाता है, क्योंकि कैथोड पर नेगेटिव चार्ज है, तो पॉजिटिव नेगेटिव अट्रैक्ट होता है, इसलिए एल्यूमिनियम इसके पास जाता है और ऑक्सीजन के छोड़े हुए इलेक्ट्रॉन्स ये यहीं पर एक्सेप्ट करके मेटेलिक एल्यूमिनियम में कन्वर्ट होता है और यह नीचे इकट्ठा होना स्टार्ट हो जाता है, जिसे आप यहाँ से आउटलेट से कलेक्ट कर सकते हो। क्या ये बात समझ में आ रही है? अगर इस एल्यूमिनियम को यहाँ से निकालने के बाद मैं बोलूँगा कि क्या एल्यूमिनियम प्योर है, तो आप बोलेंगे नहीं, यहाँ पर एल्यूमिनियम प्योर नहीं होगा। आपको एल्यूमिनियम के प्योरिफिकेशन के लिए इलेक्ट्रोलाइटिक रिफाइनिंग का इस्तेमाल करना पड़ेगा, जो अभी हम लोग कुछ देर बाद पढ़ने वाले हैं। तो गाइज ये थी extraction of aluminium की प्रोसेस, इसका स्क्रीनशॉट ले लो फटाफट से।